नमस्कार, आइए आज बनाते हैं पनीर। इसके लिए एक लीटर दूध उबाल लीजिए, फिर पाँच मिनट ठंडा कर लीजिए और आधा चम्मच नींबू का सत ले लीजिए। ये साबुत नींबू का सत है, इसी को पीसकर हमने पाउडर बनाया है। इसके अलावा आप नींबू और विनेगर से भी दूध फाड़ सकते हैं। अब आधा कटोरी गुनगुने पानी में आधा चम्मच नींबू का सत घोलिए और धीरे धीरे उबले हुए दूध पर डालते रहिए, लेकिन ध्यान रहे एक साथ नहीं डालना है। इस प्रोसेस को जब तक दोहराएँ जब तक हमारा दूध फट ना जाए। देखिए दूध फट गया है, पानी और छेना अलग हो गया है। पतीले पे छलनी रख के सूती कपड़ा लगाएँ और फटे दूध को छानें। देखिए छेना अलग हो गया है। अब छेने को साफ पानी से धोएँ ताकि इसका खट्टापन निकल जाए। छेने को निचोड़ें और इस पे कोई वजन रख दें ताकि इसका पानी निकल जाए। 20-25 मिनट बाद वजन हटाएँ, देखें पनीर तैयार है। छेना क्रम्बल्ड होता है, लेकिन गरम छेने को दबा करके रख देते हैं और उसकी सॉलिड फॉर्म को ही पनीर कहते हैं।